आईपीएल के इस सीजन में chennai super kings का प्रदर्शन बेहद लचर रहा, बेहद खराब रहा और आईपीएल के तेरह साल के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ जब chennai super kings top four में एंट्री नहीं कर पाई, जिसके बाद chennai super kings के कुछ फैंस और बहुत से क्रिकेट फैंस चाहते हैं कि धोनी अब ना खेले और जैसे धोनी अपनी जवानी के वक्त पे सीनियर खिलाड़ियों के लिए कहते थे कि उनकी वजह से टीम पर बोझ पड़ता है, वो पहले की तरह नहीं, नहीं खेल पाते, इस, इस नियम को धोनी अपने ऊपर भी लागू करें। लेकिन csk के ceo विश्वनाथन ने एक बात साफ कर दिया कि दो हज़ार इक्कीस में chennai super kings को ms dhoni ही लीड करेंगे। तो जो लोग ये कयास लगा रहे थे कि ms dhoni जिस तरह से आईपीएल के हर मैच के आखिर में दूसरी टीम के किसी खिलाड़ी को अपनी साइन की हुई जर्सी भेज रहे हैं, तो वो दिन दूर नहीं जब धोनी कह देंगे कि वो अगला आईपीएल नहीं खेलेंगे। लेकिन ceo विश्वनाथन ने साफ कर दिया है कि धोनी की कप्तानी करेंगे और धोनी की कप्तानी पर टीम को बिल्कुल भी शक नहीं है। और विश्वनाथन ने कहा कि chennai super kings के रिकॉर्ड हमारे लिए बोलते हैं, ये ग्यारहवां आईपीएल है chennai super kings का और ऐसा पहली बार हुआ है जब वो टॉप फोर में नहीं खेल पहुंच रहे। तो ये अपने आप में बताता है कि chennai super kings किस तरह की टीम रही है, किस तरह का रिकॉर्ड रहा है। इस, इसके अलावा तेरह आईपीएल सीजन में धोनी ने बारह आईपीएल सीजन में कप्तानी की है और एज ए कैप्टन धोनी के लिए ये दूसरा साल है जब उनकी टीम नहीं पहुंच पाई प्लेऑफ में। इससे पहले उन्होंने एक बार राइजिंग पुणे सुपर जायंट्स की कप्तानी की थी, तब उनकी टीम आखिरी पायदान पर रही थी और तब अगले सीजन धोनी से कप्तानी ले ली गई थी और वो स्टीव स्मिथ को दी गई थी। उसके बाद राइजिंग पुणे सुपर जायंट्स पहुंच गई थी फाइनल में। और फिर जब दो हज़ार अठारह में chennai super kings पे से बैन हटा, धोनी ने वापसी की, chennai super kings ने वापसी की। वो वापसी तो क्या यादगार वापसी थी, हर कोई जानता है। हर मैच में एक अलग हीरो निकल के आता था और मैच को जिता देता था। और दो हज़ार अठारह का फाइनल जिस तरह से सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ chennai super kings ने जीता, सब जानते हैं। तो कुल मिलाकर देखा जाए एक बात तो साफ है, chennai super kings दोबारा टीम को खड़ा करेंगे, कुछ सीनियर खिलाड़ी रखेंगे और सभी सीनियर खिलाड़ियों को टीम में नहीं रखा जाएगा और सीनियर और जूनियर खिलाड़ियों को मिलाकर एक टीम बनाई जाएगी और धोनी इस टीम के कप्तान होंगे। और देखने वाली बात होगी कि chennai super kings दो हज़ार इक्कीस में किस अवतार में दिखाई देगी और धोनी के साथ यानी कि थाला के साथ चिन्ना थाला वापस आते हैं या नहीं। तो चलिए दोस्तों, मैं राहुल चौधरी फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही। आगे भी इसी तरह की देश दुनिया बॉलीवुड और खेल की तमाम खबरों के लिए बने रहिए मेरे साथ। जय माता दी।